Hello everyone, my name is Pankaj Mittal, welcome back to my channel. Last तीन वीडियोस में मैंने कवर किए थे topic simple present tense, simple past tense और सिंपल फ्यूचर टेंस। आज हम पढ़ने वाले हैं Continuous Tense। नाउ सबसे पहले जैसे ही ये वर्ड सुनते हो Continuous Tense, सबसे पहले दिमाग में क्या आता है? कंटिन्यूअस मतलब ऑलरेडी चल रहा है। तो Continuous Tense एक बेसिक रूल होता है, हम लोग कब यूज करते हैं? ऐसे एक्शंस के बारे में बात करने के लिए जो एक्शन ऑनगोइंग है, ऐसे एक्शन जो अभी तक खत्म नहीं हुए हैं। इसमें दो से तीन चीजों का आपको मेजरली ध्यान रखना है। सबसे पहला चीज, जब भी आप ये वर्ड सुनोगे Continuous Tense, बाय डिफॉल्ट जब सेंटेंस बनाते हैं Continuous Tense का, सबसे पहले आपको क्या करना है, कुछ भी वर्ब, कोई भी वर्ब हो, बाय डिफॉल्ट हम लोग क्या करेंगे, वर्ब के साथ आईएनजी लगा देंगे। कोई भी वर्ब हो, play, playing, read, reading, sleep, suppose ये हो जाएगा आपका स्लीपिंग। सिंपल जैसा मैं बताया, Continuous Tense जब भी सुनते हैं हम लोग, हमको वर्ब के साथ आईएनजी यूज करना ही करना है। बिना आईएनजी यूज किए हम लोग Continuous Tense में सेंटेंस नहीं बना सकते। पहला रूल, Continuous Tense कब यूज करते हैं? जब हम लोग ऐसे एक्शंस के बारे में बात करते हैं जो कि ऑनगोइंग है, जो एक्शंस खत्म नहीं हुए हैं। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज, जब भी हम लोग Continuous Tense यूज करेंगे, हम लोग क्या करेंगे, वर्ब के साथ हम लोग बाय डिफॉल्ट आईएनजी का यूज करेंगे ही करेंगे। And third important rule, Continuous Tense में सेंटेंस बनाने के लिए हमेशा मेन वर्ब से पहले हमें एक हेल्पिंग वर्ब की जरूरत पड़ती है। मैं जस्ट एक शॉर्ट में आपको बता दे रहा हूं हेल्पिंग वर्ब्स क्या-क्या होते हैं करके, उसके बाद हम लोग डिटेल्ड में present continuous, past continuous, future continuous tense पढ़ने वाले हैं। तो जैसे मैं बताया, मेन वर्ब के साथ अपने आईएनजी यूज करते हैं, लेकिन अगर प्रेजेंट Continuous Tense है, अगर हम लोग प्रेजेंट कंटिन्यूअस पढ़ रहे हैं, तो उसमें हमारा हेल्पिंग वर्ब क्या-क्या होता है, इज, एम और आर, अगर प्रेजेंट टेंस का है, प्रेजेंट Continuous Tense पढ़ रहे हैं तो। सिमिलरली जब भी हम लोग पास्ट Continuous Tense पढ़ेंगे, उसमें हमारा हेल्पिंग वर्ब यूज होता है वॉज और वर। और जब फ्यूचर Continuous Tense पढ़ेंगे हम लोग, उसमें होगा आपका विल बी। अब एग्जाम्पल लेते हैं, सपोज अगर मेरे को प्रेजेंट Continuous Tense में सेंटेंस बनाना है तो मेरा सेंटेंस कैसे बनेगा, हेल्पिंग वर्ब से पहले आ जाएगा आपका सब्जेक्ट, राइट। सब्जेक्ट हो गया आई, कोई भी एक हेल्पिंग वर्ब लेते हैं, I am playing cricket. Similarly past continuous में बनाना क्या हो जाएगा, I was playing cricket, I will be playing cricket. वापस एक क्विक रिकैप करता हूं, Continuous Tense कब यूज करते हैं, जो एक्शंस खत्म नहीं हुए हैं, ऑलरेडी चल रहे हैं। Second important rule, Continuous Tense जब भी आपको कहीं पे भी Continuous Tense से सेंटेंस बनाना है, सबसे पहले आपको इमीडिएटली वर्ब का आईएनजी यूज करना है। और third important thing, Continuous Tense में हमेशा हम लोग हेल्पिंग वर्ब का यूज लेते हैं। अगर प्रेजेंट Continuous Tense है तो हमारा हेल्पिंग वर्ब हो जाता है is M R, past Continuous Tense है तो हमारा हेल्पिंग वर्ब हो जाता है वाज और वर, और फ्यूचर कंटिन्यूअस है तो हमारा हेल्पिंग वर्ब हो जाता है विल बी। यहां तक क्लियर है। इसके आगे हम लोग देखते हैं प्रेजेंट Continuous Tense का प्रॉपर फॉर्मेट क्या होता है, स्ट्रक्चर क्या होता है और उसमें कैसे हम लोग सेंटेंस बना सकते हैं।